अपने बारे में बताये तो मैं अपने अंदाज में कि कोई बात है किसी मकसद से हूँ यहां ना किसी बहाने से हूँ मेरा नाम करण है मैं फतेवा धारे आने से हूँ तो मैं कभी भी मतलब कवीता शुरू करता हूँ या कुछ भी शेरो शायरी करता हूँ उससे पहले मैं मा के बारे में बोलता हूँ लिखना मतलब कितना भी लिखो कम ही है यह बाई लेकिन फिर भी मैं शुरू करता हूँ सुनिया का कि ये बारिश में खेलने वाला लड़का समंदर से रोता है ये दुखों को जहलने वाला लड़का बबंडर से रोता है बारिश में खेलने वाला लड़का समंदर से रोता है तुफानों को जेलने वाला लड़का बवшьन्डर से रोता है और एक दफा फिर से चुप करादे न मा अब तेरा बेटा अंदर से रोता है तो आज थोड़ी सी बात मैं पहले एक्स की करूँगा जिसे हम चाहते हैं actually उसके लिए खुद को बदलते हैं तो सुनियेगा चारलाईने के मेरी नजर में हर वो इंसान बदला जिसने किसी खातिर अपना अर्मान बदला मेरी नजर में हर वो इंसान बदला जिसने किसी खातिर अपना अर्मान बदला और उसका घर दूर था मेरे घर से मैंने भी उसके खातिर अपना मकान बदला तो वो जाने से पहले क्या कहके गई थी सुनिएगा कि कहके गई थी कि तुम रोना नहीं पैचानते मेरा अरे मैं कारण जान जाता था बस उसकी सिस्कियों से कहके गई थी कि तुम रोना नहीं पचानते मेरा अरे मैं कारण जान जाता था बस उसकी सिस्कियों से और करण मत लिखे यार उसकी याद में अब वो परिशान हो जाती है हिच्कियों से तो चार लाइने सुनाऊंगा अभी कुछ महिनों पहले उसकी इंगेजमेंट हुई थी मैं हर इमेंट में यह सुना जी देता हूँ आज आती है याद तो उसकी इंगेजमेंट पर लिखी थी कि अंगूठी बदल लिया है उसने वो निकाह की तयारी में है आज भी उसकी सारी यादे कैद मेरी अलमारी में है अंगूठी बदल लिया है उसने वो निकाह की तयारी में है आज भी उसकी सारी यादे कैद मेरी अलमारी में है और उसे सबर करना आया ही नहीं कभी उसे सबर करना आया ही नहीं कभी उसने समझा ही नहीं कि करन जिम्मेदारी में है बट फिलाल तो इसेंटली उसकी मैरीज भी होगी तो एक होते हैं ना मतल़ लाइक टमना होता है एक शाधी के टाइम पर जब ढी एक्स की शाधी हो रही तही है हम दो ऑ हीचीजे होती है या तो वो खुद अपनी दुलन के लिवास में फोटो बेजती है या फिर हम मांगते हैं मेरे देखना है तुझे दुलन के लिवास में बोली अभी थोड़ी देर में भेशती हूँ वो बैठे हैं मेरे पास में जब उसने ये लाइन बोली तो मैं वहीं से बैक आउट कर गया मुझे नहीं चाहिए फिर उसकी बेस्ट फ्रेंड को मैसेज किया तो उससे पूछा कि क्या चल रहा है कैसा चल रहा है देन वो मुझे हमारे बारे में बताने लगी कि वो तो बहुत बाते गरती थी तेरी अब क्या हो गया था फिर हमारी बाते चल रही थी सब बताया उसे तो उसने मैंने उससे पुचा कि क्या इश्यू क्या आया था कि उसको क्या मैं मतलब कहा से पसंद निया है मैं मैंने अपना प्यार पूरा दिखाये था तो उसने बताये दो लाइनों में कि वो क्या कहती थी यूं तो सही है करण पर कभी-कभी अच्छा क्यों नहीं दिखता यूं तो सही है current पर कभी-कभी अच्छा क्यों नहीं दिखता दर्द पे लिखता है बेवफाई पे लिखता है प्यार पे क्यों नहीं लिखता तो तब से मैंने छोड़ दिये दर्द बेवफाई अब प्यार की बारी आई तो एक तरफा प्यार की बात करूँगा क्रश एक यी बात है वैसे एक तरफा प्यार में क्या आ जाता है मैं आपको उताहिता हूँ दिल को इस बात से गिला हुआ है मेरा खास शक्त सब गैरों से मिला हुआ है दिल को इस बात से गिला हुआ है, मेरा खास शक्त अब गैरों से मिला हुआ है, तुम देखो फिर भी मेरी एक तरफा महबत को, उसका दिया हुआ फूल आज भी खिला हुआ है, तो मेरी अब जो पोएम है एक तरफा, वो शुरू कर रहा हूँ, एक तरफा आप सुनिएगा कि आज कल जीने लगा हूँ, मैं खुश रहता हूँ, मतलब करशकुम बस देख लेना, हमारे, उसका नाम भी सुनने हमारे चाहरे पे मुसकान आ जाती है, जैसे दिल में जान आ जाती है एक दम से, तो क्या है कि आज कल जीने लगा हूँ, मैं खुश रहता हूँ, आज कल अप वो शक्स जिसके लिए दिल हर रोज लिखता है, सिर्फ दिदार से ही जिसके मिलती मुझे राहत है, एक तरफा महबत मेरी वो एक तरफा चाहत है। और आखरी मतलब होता है नहीं किसी चीज को beauty जरूरत नहीं होती तो वो ही है वो सुनिया कि सादगी में रहती है वो मैंने उसे सजा नहीं देखा सादगी में रहती है वो मैंने उसे सजा नहीं देखा मेरी आखोंने कभी ऐसा मजा नहीं देखा सादगी में रहती है वो मैंने उसे सजा नहीं देखा मेरी आखोंने कभी ऐसा मज़ा नहीं देखा बया कर ना सके उसे कोई ऐसी उसकी सजावट है एक तरफा महबबत मेरी एक तरफा वो चाहत है तो आखरी चार लाईने बढ़के आपसे इजाज़त लूँगा के लिखा तो सच लिखा वरना लिखा ही कुछ नहीं लिखा तो सच लिखा वरना लिखा कुछ नहीं उस शक्त से महबबत में मुझे दिखा कुछ नहीं लिखा तो सच लिखा वरना लिखा कुछ नहीं उस शक्त से महबबत में मुझे दिखा कुछ नहीं और घर की दहलीज में था करण तो बड़ा अनमोल था बारी दुनिया में तो मेरा बिका कुछ नहीं शुक्रिया झाल झाल क्या कुछ नहीं